हलो क्लास, वेल्कम बैक, बेटा, अकाउंटिंग एक्वेशन को ही हम कॉंटिन्यू कर रहे हैं, सबसे पहले मैं हॉमवक के कोश्चन करा देता हूं बेटा, मैंने कोश्चन नमबर शायद 10, 11 और 12 आपको हॉमवक दिये थे, सबसे पहले बेटा, हम वो ही कोश्चन करेंगे, उसके बाद आगे के कोश्चन को भी देखते हैं बच्चों, चलो जी, स्टार्ट करते हैं बेटा, बबू, कोश्चन नमबर 10 मैं रीड कर रहा हूं, कोश्चन कहता है, मेरे प्यारे बच्चों, कोश्चन में कुछ भी नहीं है, मुझे कैपिटल की अमाउंट देता है, आउटसाइड लाइबिलिटी की अमाउंट देता है, और मुझे टोटल एसेट केलकुलेट करने को देता है, बाबू, कोश्चन नमबर 10, देखो जी, अगेन मैं बात करता हूँ, अगर आप इसे अकाउंटिंग एकुवेशन के फॉर्मला से भी कर लो, तो क्या प्रॉब्लम है, आटस्तों के बराबर होती हैं, कैपिटल के विच इंटर्ण लाइबिलिटी, ऐसले अज बेटा आउट साइड लाइबिलिटी आाप चाहे एसेट लिख लो चाहे टोटल एसेट लिख लो बेटा, बात सेम ही हाँ, बेटा मुझे टोटल एसेट हीol के कैलकुलेट करनी है, लो प्यारे बच्चो, total assets किसके बराबर होंगी, capital के plus liability के, मुझे capital दी हुई है बेटा, 1,00, and the outside liability is 120, let me check the figure, बेटा, मुझे capital दी हुई है 120, sorry, capital दी हुई है 120, and outside liability is 20, that means total assets given to me is 1,40,000, तो बेटा, मैं easily calculate करा, अगर आपको लगता है, मैं ऐसे calculate नहीं करना चाहता हूँ, मैं balance sheet से करना चाहता हूँ, तो बेटा, वैसे कर लो, बेटा, balance sheet है, that means balance होंगी इसकी दोनों side, बेटा, दोनों side balance होंगी, left hand side liabilities, right hand side assets, amount, amount, बेटा, question ने आपको क्या दिया, capital दी, लो बेटा, लिखो फटा बट से capital, capital given है, बेटा, 1,20,000, as well as outside liability भी given है, बेटा, कितनी, 20,000 rupees, बाबू, total करना liability side का, liability side का total आएगा, 1,40,000, बेटा, balance sheet के साथ feature है, कि जतना total liability का होता है, उतना ही assets का होता है, तो बेटा, यहाँ कोई asset नहीं दिवी, balancing figure calculate हो जाएगी, total assets, 1,40,000 rupees, मैं लिख रहा हूँ, balancing figure, balance करने के लिए, जो figure चीए, लो जी बेटा, क्या question number 10 हो क्या, बेटा, इतना ही simple था, हमने कर लिया question number 10, what about question number 11, लो प्यारे बच्चो, फटा फट से read करते हैं, बेटा, question number 11 कहता है, total asset of our business are 1,30,000, and a capital is 80,000, calculate the creditors, बेटा, मुझे capital की amount बता दी, 130, नहीं, sorry, मुझे assets की amount बता दी, 130, capital की amount 80, और मुझे कहता है, calculate creditors, again बेटा, use the same formula, assets is equals to capital plus outside liability, बेटा, assets की amount दी हुई है, आपको 1,30,000, capital is also given in the question 80,000, you can easily calculate the outside liability, बेटा, ये figure इदा जाएगी, negative हो जाएगी, is equals to outside liability, या बोल लो बेटा, creditor, creditor is also a outside liability, क्योंकि question में मुझे creditor को calculate करना है, बेटा, तो मैंने directly outside liability की जगा, creditor ही लिख दिया है, प्यारे बच्चो, लो जी, तो creditor क्या आगे है, बेटा, amounted to rupees 50,000, लो बेटा, question number 11, भी हम या complete कर लेते हैं, तो बेटा, आगे बढ़ते हैं, बेटा, question number 12 की तरह, बाबू, last day में illustration number 12 करा कर गया था, बहुत analysis हमने उस पे किया था, same analysis आज दुबारा भी कर सकते हैं, बेटा, question number 12 क्या कहता है, कहता है, A commenced his cloth business on 1st of April in 2019, बेटा, A ने cloth का business start किया, 1st of April 2019 को, बेटा, capital of 3 lakh, बेटा, opening capital business में लेकर आया, वो 3 lakh रुपे, ठीक है जी, on 31st of March 20, बेटा, साल के आखरी दिन क्या हुआ है, कहता है, his assets were worth 5 lakh and the liability is 1 lakh, बेटा, साल के आखरी दिन, कहता है, assets की वर्थ हो गई है, 5 lakh और liability की वर्थ हो गई है, 1 lakh रुपे, ठीक है जी, कहता है, find out the closing capital and the profit earned during the year, आप closing capital निकाल कर दे दो और profit निकाल कर दे दो, बेटा, कोई मुश्किल बात नहीं है, इस question में, हम एक मिनट में इस question को कर सकते हैं, लो प्यारे बच्चों, एक मिनट में मैं जरा ink insert कर लो, फिर करते हैं start इसको, लो बेटा, करते हैं question number 12, लो बावो, मुझे space की requirement है, मैं रब कर रहा हूं इसको, आप ऐसा भी कर सकते हो, बच्चों, मुझे post करके question खुद try करो, मैं चाहता हूं बेटा, आप खुद भी try कर सकते हो इसको, मैं चाहता हूं बेटा, आप खुद करोगे, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा, लो जी बेटा, question number 12, मेरे प्यारे बच्चे, जिन से नहीं हुआ, वो मेरे साथ साथ कर रहे हैं, question number 12, बेटा कहता है, first of April 2019 को आपने business start किया, with a capital of 3 lakh, बेटा, साल के पहले दिन जो capital है, बेटा, वो मेरे लिए opening capital है, opening capital amounted to rupees 3 lakhs only, छीक है जी, बाबो बोलता है, 31 मार्च 2020 को क्या हुआ, यानि कि साल के आखरे दिन क्या हुआ, कहता है, आपकी total assets की वर्थ है, total assets की वर्थ हो चुकी है, 5 lakh, और आपको बोलता है, प्यारे बच्चों, की आपकी liabilities की वर्थ हो चुकी है, आज के दिन ही, 1 lakh रुपे, और आपको कहता है, calculate the closing capital and the profit, आपको कहता है, बेटा, calculate कर दो, closing capital and profit, ठीक है, प्यारे बच्चों, समझते हैं, जरा ही, सीच को, बेटा देखो, मैं अगर 31st of March 20 के दिन accounting equation लगाऊं, तो शायद मेरी closing capital अभी निकल कर आजए, मैं accounting equation लगा रहा हूं, इस दिन accounting equation क्या बोलती है, asset या total assets, किसके बराबर होती है, बेटा, हमेशा capital plus liability के, हमेशा capital plus liabilities के बराबर होती है, ठीक है, प्यारे बच्चों, बाबु, question ने मुझे total asset कितनी दी, question ने मुझे total asset दी, बेटा, 5 लाख रुपे, लिख दो, प्यारे बच्चों, total asset 5 लाख रुपे, मैंने लिख दी, बेटा, बावु कोस्टन ने मुझे capital calculate करने को दिया आज के दिन बेटा closing capital calculate करना मतलब साल के आखरी दिन calculate करना 31 मार 2020 को जो capital है वही closing capital है और मैं यहां 31 मार 2020 के दिन ही accounting equation prepare कर रहा हूँ बेटा आज के दिन क्या मुझे liability पता है बेटा पता है 1 lakh रुपी तो बेटा हमने easily capital को calculate कर दिया यह figure इदर जाएगी बेटा negative हो जाएगी लो प्यारे बच्चो we can easily calculate the capital amount and the capital amounted to rupees 4 lakh only that means बेटा के हमारी closing capital निकल कर आगई हमारी closing capital calculate हो कर आगई बच्चो 4 lakh रुपे लो बेटा 4 lakh रुपे मेरी closing capital calculate हो कर आगई क्या बेटा मैं इसको balance sheet से भी कर सकता हूँ मैं इसको balance sheet से भी कर सकता हूँ जिन बच्चो को लगता है मुझे balance sheet से करना चाहिए लो बेटा मैं उनके लिए solution balance sheet से कर देता हूँ balance sheet as at 31st of March 2020 बेटा balance sheet का format आपको याद होना चाहिए मेरे प्यारे बच्चो left hand side आप क्या लिखते हो liabilities right hand side बेटा assets then बेटा amounts amounts बेटा question ने आपको दे क्या रखा है question ने मुझे total assets बता रखी है आज के दिन बेटा 5 lakh लिख दो प्यारे बच्चो total assets 5 lakh रुपे और question ने क्या बता रखा है बेटा बता रखी है liabilities low बेटा लिख दो liabilities कितनी बेटा 1 lakh रुपी मेरे प्यारे बच्चो बाबो balance sheet के साथ एक बहुत beautiful feature है कि यह हमेशा balanced होती है याने कि जितनी asset होती है उतनी liability होती है मैंने बेटा asset का total किया 5 lakh उतना ही लिख दिया liability में 5 lakh बेटा मैं easily calculate कर सकता हूं closing capital balancing figure 4 lakh रुपी तो बेटा चाहे आप formula से करना चाहो चाहे आप balance sheet से करना चाहो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता एक ही बात है बेटा question में कैसे calculate होने वाला है profit बेटा मुश्किल बात थोड़ी है उस दिन भी मैंने आपको एक बात समझाई थी बेटा अगर मैं opening capital लूँ और उसमें कुछ चीजों को add कर दो कुछ चीजों को less कर दो तो मेरे प्यारे बच्चो closing capital आ जाती है ओपनिंग capital में बेटा add कर दो additional capital introduced और क्या less करना है बेटा एक drawings को less कर दो और क्या add less करना है मेरे प्यारे बच्चो profit add कर दो और क्या less करू बेटा losses को less कर दो ठीक है जी क्या calculate हो जाएगा ऐसा करने पर बेटा ऐसा करने पर closing capital calculate हो जाएगी closing capital बेटा closing capital मुझे इस question में मैंने अभी calculate करी है 4 lakh rupees मैंने बेटा अभी opening capital देख रहा हूँ मैं क्या given है 3 lakh rupees बाबु question मुझे कहता है calculate profit again बेटा उस दिन वाली चर्चा को बोलता हूँ मैं दुबारा से बेटा मुझे profit निकालना है that means अगर profit है तो losses नहीं हो सकते question में बेटा losses zero ही होंगे बेटा या तो क्या होगा business में profit होंगे या losses दोनों काम इखटे थोड़ी हो सकते हैं बेटा तो मैंने क्या करा बेटा losses को zero मान लिया क्योंकि मुझे profit calculate करने है what about additional capital introduced and drawings मेरे प्यारे बच्चों को सर ने कहीं मुझे additional capital की कोई बात नहीं कई drawings की बात नहीं कई बेटा जब तक नहीं कई तब तक यह चीज़े zero है क्या मुझे profit calculate करना है क्या easily हो सकता है बिलकुल हो सकता है बेटा formula क्या लगा opening capital plus profit is equals to closing capital you can easily calculate the profit बेटा profit आएगा यहां पर 1 lakh रुपीज 3 lakh में क्या जोडों की 4 lakh आजे बेटा मैंने जोड दिया बेटा 1 lakh और मैं bracket में लिख रहा हूँ balancing figure मेरे प्यारे बच्चों आप formula भी लगा सकते हो opening capital plus profit is equals to closing capital opening capital और closing capital की figure put कर देना profit will be your balancing figure तो बेटा यह था question number 12 तो बेटा अब हम आगे बढ़ते हैं illustration number 13 करते हैं बावो illustration number 13 start करेंगे आज हम लो जी illustration number 13 क्या कहता है बेटा दो पार्ट देता है मुझे illustration number 13 के दो पार्ट है part A and part B पहले मैं part A पढ़ रहा हूँ बोलता है बेटा Surinder Mohan started business on 1st of April 2019 with capital of 7,50,000 बेटा Surinder Mohan ने business start किया बेटा 7,50,000 रुपे capital लाया बेटा 1 April 2019 को यानि कि बेटा that means it is a opening capital ठीक है जी and a loan of rupee 2,00,000 taken from Punjab National Bank कहता है 2,00,000 रुपे का उसने loan भी लिया है पंजाब National Bank से ठीक है जी bank loan लिया है बेटा bank loan again a liability आपको याद होगा प्यारे बच्चो ठीक है जी कहता है find out his capital on 31st of March 2020 and the profit made or losses incurred during the year 2019-20 बेटा यानि की question number 12 जैसा illustration number 13 है बेटा illustration number 12 भी ऐसा था मैंने भी question 12 भी कर दिया और illustration number 13 का ए पाट भी बिलकुल समिलर है बच्चो ठीक है जी एक मिनट लगाते हैं बेटा calculate करते हैं कुछ चीज ऐसी हो सकती है बेटा जिसपे आप अठक जाओ मैं बेटा अठक नहीं दूँगा आपको attention मतलो बेटा मैं कराता हूँ आपको प्यारे बच्चो आप इसका solution note कर देना मैं rub कर रहा हूं इसको लो जी मैंने बेटा question number 12 किया था मैं इसको rub कर रहा हूँ हम कर क्या रहे हैं बेटा में illustration number 13 कर रहे हैं बहुत आराम से चीजों को पढ़ रहे हैं बलकि 13 का ए पार्ट लिखो लो प्यारे बच्चो question कहता है first of April 19 को 2019 को आपने क्या करा business start करा और business में आप capital ले करा है 7,50,000 रूपीज बहुत अच्छी बात बेटा आज के दिन ही कहता है आपने पंजाब national bank से loan लिया बेटा bank से loan लिया लिख दू bank loan लिख दो बेटा bank loan कितने रूपे का loan लिया बेटा दो लाख रूपे का loan लिया आपने ठीक है प्यारे बच्चो कहता है लेकिन 31st March 2020 को आपकी asset कितनी हो गई बेटा टोटल एसेट हो गई 15 लाख रूपे और मुझे क्या निकालना है closing capital निकालनी है क्योंकि इसने बोला कि capital निकालो 31 March 2020 को that means closing capital निकालनी है as well as बेटा profit made or losses incurred लो प्यारे बच्चो बात को समझना अराम से मैं फिर बोलता हूँ बेटा मैं 31 March 2020 के दिन क्या कर रहा हूँ accounting equation लिगा रहा हूँ accounting equation मुझे क्या बोलती है बेटा simple सा formula total assets किसके बराबर होंगी मेरे प्यारे बच्चो capital plus liability total assets किसके बराबर है बच्चो capital plus liabilities ठीक है जी मैंने लिख दिया total assets question ने मुझे बताया 15 लाख है very very good मैंने लिख लिया बेटा question ने मुझे मुझे पूछा है capital कितनी आई 31 March 2020 को that means मुझे ये तो calculate करनी है ये मेरी closing capital है बेटा कोई नहीं अभी से calculate करेंगे बेटा what about liabilities क्या होगा liability का क्या figure put करू मैं liability के लिए मेरे प्यारे बच्चों देखो एक बात सो क्या bank loan मुझे एक liability पता है पता है बेटा लेकिन ये 1 April 2019 की पता है 31 March 2020 के दिन accounting equation बना रहा हूँ तो इस दिन liability कितनी होगी मेरे प्यारे बच्चों एक बात सो आपने साल के पहले दिन bank loan ले लिया 2,00,00 रुपे ठीक है जी ले लिया साल के पहले दिन 2,00,00 रुपे का bank loan ले लिया पेटा एक साल बीत गया क्या आपको कुछ बताया कि आपने bank loan repay करा या वापिस करा ऐसा कोई hint है question ने कुछ बताया नहीं बताया पेटा अराम से question रीड कर लो मैंने बहुत अराम से रीड करा क्या इसने ये बताया कि आपने bank loan वापिस कर दिया नहीं बताया क्या इसने ये बताया कि आपने bank loan और amount का ले लिया नहीं बताया बेटा बस इसने ये बताया कि 1 April 2019 को आपने पंजाब National Bank से 2,000,000 रुपे का loan लिया ठीक है जी जब बेटा कुछ नहीं बताया कि कुछ उतारा है loan या नहीं उतारा या कुछ और loan लिया है साल के बीच में नहीं लिया कुछ नहीं बताया तो मेरे प्यारे बच्चो bank loan 31 March को भी तो बेटा 2,000,000 का खड़ा होगा बिजनस में जब आपने कुछ भी नहीं उतारी बेटा अमाउंट जब कुछ भी नहीं अमाउंट आपने नहीं लिए तो bank loan बेटा बिजनस में as it is खड़ा होगा साल के आखरी दिन भी बिल्कुल सही बात है बेटा तो क्या मैं लिख सकता हूँ liability के जगा bank loan 2,000,000 रुपे तो मैंने बेटा ऐसा लिख लिया है तो बेटा now we can easily calculate the capital बेटा ये इधर जाएगा negative हो जाएगा तो बेटा मेरी closing capital कितनी निकल कर आगई 13,000,000 रुपी closing capital बेटा निकल कर आगई 13,000,000 रुपी अगर आप इसको balance sheet से करना चाते हो बेटा वैसे भी कर सकते हो मैं इस question में नहीं कर रहा मुझे space की requirement है मुझे b part भी यहीं करना है ठीक है जी बच्चे कहरे हम खुद कर लेंगे मेरे प्यारे बच्चे खुद कर सकते हैं आप खुद कर ले ना बच्चो चलो जी आगे बढ़ो बेटा मुझे इसी part में बोलता है profit और losses incurred बताओ profit हुआ तो वो बताओ और losses हुए तो वो बताओ बेटा opening capital पता है closing capital पता है निकालो मेरे प्यारे बच्चो profit same formula यूज करते हुए क्या करोगे आप opening capital plus additional capital introduced additional capital introduced और क्या करोगे मेरे प्यारे बच्चो minus कर दो बेटा drawings low बेटा मैंने लिख दिया है minus drawings और क्या करो प्यारे बच्चो plus कर दो profit मेरे प्यारे बच्चो आपने plus कर दिया profit minus कर दो बेटा losses मैंने minus कर दिये losses but would be the result result would be the closing capital लो प्यारे बच्चो लिख दो closing capital मैंने लिख दिया बेटा closing capital क्या मुझे ओपनींग capital पता है पता है बेटा seven lakh fifty thousand थीक है प्यारे बच्चो क्या मुझे बेटा closing capital भी पता है closing capital भी पता है मैंने लिख दिया मेरे प्यारे बच्छो बाबू question मुझे कहता है profit या losses निकालो जो भी आए वो निकालो क्या इसने बताया profit निकालना या loss ये तो नहीं बताया इसने तो और करके लिख दिया profit या loss निकालो मेरे प्यारे बच्चों दो मिनट में सोच लेंगे profit आएगा year loss आप बात करो additional capital की odd drawing की बेटा जब तक कुछ नहीं बताया it is assumed to be zero मैंने assume कर लिया बेटा zero बेटा अब एक बात बताओ 7,50,000 is the opening capital मेरे को पहुचना है 13,000,000 तक कुछ add करके पहुचूंगा या कुछ less करके पहुचूंगा बड़ा obvious answer है बेटा 7,50,000 पे आपो आपको 13,000,000 तक जाना है कुछ तो add करना पड़ेगा that means बेटा losses तो नहीं हुए होंगे losses is zero तो कितना add करूं कि मैं यहां तक पहुच और मेरा क्याल बेटा 5,50,000 लो प्यारे बच्चो ब्रेकेट में लिख देना balancing figure आपने balancing figure निकाली मेरे प्यारे बच्चो लो अगर आप formula यूज करना चाहो तो आप formula भी कर सकते हो opening capital plus this plus this plus this minus this closing capital और बेटा इन सारी figure को zero put करके profit की figure calculate कर सकते हो बच्चो तो यह था बेटा 13 question का A part what about B part बेटा मैंने तो भी read भी नहीं किया चलो जी बच्चे कहरें read करा दो भाईया लो प्यारे बच्चो आपको ज़्यादा जल्दिया लगता है लो मैं read कराता हू कहता है if in the above illustration the proprietor had introduced additional capital of 1,25,000 and had withdrawn 40,000 for the personal purposes find out the profit बावो question ज़्यादा clarity देने लगता है कोशन ने पुच्चा इस वर profit ही बता दो कोशन ने कुछ काई नहीं वेटा loss आएगा कोशन ने का profit बता दो लेकिन आपको दो बाते साथ ने बता देता है कहता है additional capital introduced अगर 1,25,000 हो और drawings 40,000 हो तो what would be the profit, profit कितना होगा लो प्यारे बत्चों मैं नहीं समझता कोई मुश्किल कहा मैं इसको निकालना लो एक मिनट लगाओ इसको calculate करते है again use the formula opening capital plus additional capital minus drawing plus profit minus losses is equal to closing capital लो बेटा मैं कर देता हूँ आपके लिए भी पाट opening capital plus additional capital introduced additional capital introduced minus कर दो बच्चों drawings बेटा प्लस कर दो प्रोफित minus कर दो बेटा losses what would be the result it would be बेटा closing capital लो बच्चों बाबू closing capital question ने मुझे दी नहीं थी मैंने calculate करी थी कितना आता बेटा 13 लाक्स लो प्यारे बच्चों मैं लिख रहा हूँ opening capital question ने मुझे दी थी 750 मैंने लिख दिया मेरे प्यारे बच्चों question इस बार मुझे का profit कितना आएगा that means losses are zero मैंने dash लिख दिया zero लिख देना जो मर्जी लिख लो बेटा कोई फरक नहीं पड़ता question कहता है अगर additional capital introduce 1,25,000 हो लिख दिया बेटा अगर drawings 40,000 हो तो profit क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों बेटा जिस जिस की figure मुझे given थी मैंने सब लिख दिया profit would be the balancing figure मेरे प्यारे बच्चों अगर आप यहीं से calculate कर सकते हो तो यहीं से कर लो वरना बेटा जैसे आपको ठाइक लगे बेटा this plus this 8,75,000 8,75,000 में से 40 चलेगे यानि कि बेटा sorry 8,35,000 8,35,000 is the opening capital plus additional capital minus drawing 8,35 है मुझे कहां तक पहुचना है बेटा 13,00,000 तक पहुचना है 13,00,000 में से अगर आप यह deduct कर दो तो आप पहुच जाओगे बेटा 4,65,000 would be the balancing figure मेरे प्यारे बच्चों अगर आपको लगता है कि आप ऐसे नहीं कर सकते तो देखो कैसे कर सकते हो इसको simple लिखो बेटा opening capital plus additional capital मैं shortcut में लिख रहा हूँ आप पूरा लिखेंगे ऐसा कोई काम आप नहीं करेंगे minus drawings plus profit is equals to closing capital ठीक है जी opening capital की figure कितनी है 750 what would be the additional capital 125,000 minus drawings profit मुझे calculate करना है is equals to closing capital 13,00,000 लो बेटा this plus this minus this बेटा यह आएगा 8,35,000 ठीक है जी plus profit is equals to 13,00,000 बेटा यह figure इदर जाएगी minus हो जाएगी profit is equals to 13,00,000 minus 8,35,000 answer would be 4,65,000 तो प्यारे बच्चों ऐसे करना है ऐसे कर लो, ऐसे ठीक लगता है ऐसे कर लो, यह आपकी मर्जी है मैं लिख देता हूँ और ठीक है ना बेटा ऐसे करना है ऐसे कर लो, ऐसे ठीक लगता है ऐसे कर लो तो क्या हमारा illustration number 13 over हो जाता है बेटा, बिलकुल over हो जाता है तो हम क्या करें बेटा अब बाबु आप solution note कर लो और अगर आपने खुद किया है तो बहुत अच्छी बात match कर लो अगर सब ठीक है तो लो प्यारे बच्चों मैं rub कर देता हूँ फिर illustration number 14 करते हैं लो बेटा बाबु इलस्ट्रेशन number 14 करते हैं कहता है give an example for each of the following type of transaction बाबु बोलता है give an example for each of the following type of transaction इसने कुछ type of transaction बताई हुई है मेरे प्यारे बच्चों और मुझे क्या कहता है बेटा कहता है इसका एक-एक example दे तो एक-एक example ठीक है जी दे देंगे कहता है बेटा increase in one asset and decrease in another asset बाबु क्या बोलता है मेरे को कहता है कैसा example दे दो जिसमें एक asset बढ़ रही हो और दूसरी asset गिर रही हो एक asset में increase हो रहा हो और दूसरी asset में decrease हो रहा हो मेरे प्यारे बच्चों अगेन बोलता हूँ it is also based upon the accounting equation आपने accounting equation में दुनिया जहान की transaction बढ़ी है दुनिया जहान की transaction मेरे प्यारे बच्चों आपको याद करना है remember करना है सोचना है कि ऐसी कौन सी transaction होगी जिसकी वज़ा से बेटा एक asset तो बढ़ जाएगी लेकिन दूसरी asset गिर जाएगी बभू देखो मैं सोच सकता हूँ एक asset बढ़ा दू और दूसरी asset को गिरा दू लो प्यारे बच्चों मैं सोचता हूँ illustration number 14 और उसका A part increase in one asset and decrease in another asset मेरे प्यारे बच्चों सोचो purchase of furniture purchase of furniture for cash बेटा अगर मैं furniture cash खरीद दू तो आपको नहीं लगता एक asset बढ़ जाएगी और एक गिर जाएगी सोचो बेटा furniture cash खरीदने से business में furniture आएगा क्या एक asset बढ़ी बिल्कुल बढ़ गई क्या बेटा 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 दूसरी asset में decrease हो गया बेटा बिल्कुल decrease हो गया तो मेरे प्यारे बच्चो यहां पर काम आएंगे आपके analytical skill की आप कितना अच्छा सोच सकते हैं क्या बेटा एक ही example देना है एक देना है बेटा अगर दो तीन देने होते हैं क्या फरक पड़ता है purchase of machinery for cash machinery आजाएगी cash कम हो जाएगा purchase of land for cash land आजाएगी बेटा cash कम हो जाएगा तो बेटा एक्जामपल दो तीन कितने भी बन सकते हैं कोई मुश्किल बात नहीं चलो जी आगे बढ़ो बेटा आपको क्या बोलता है बेटा दूसरी transaction में बोलता है increase in asset, increase in liability ऐसी कोई business transaction जिससे asset भी बढ़ जाए और liability भी बढ़ जाए अच्छा asset भी बढ़ जाए और liability भी बढ़ जाए मेरे प्यारे बच्चो सोचो, सोचो ऐसी कोई business transaction क्या मैं लिग दू बेटा purchase of purchase of furniture for credit purchase of furniture on credit बेटा क्या मैं लिग दू purchase of furniture on प्रेट बेटा उधार पर फरनीचर खरीदने से क्या होगा सोचो बेटा क्या पर नीचर बिजनस में आ जाएगा बेटा बिलकुल क्या एक एसेट बढ़ गई बढ़ गई उसने का लायबिलिटी भी बढ़नी चाहिए मेरे प्यारे बच्चो बढ़ेगी ना आप टेंशन क्य ले रहे हो जब आपने फरनीचर क्रेडिट पर खरीद आ तो बेटा वो सप्लायर जिससे आप उधार पर खरीद कर लाए हो से आप क्रेडिटर बोड़ते हो तो क्रेडिटर की अमाउंट बढ़ेगी बढ़ेगी क्रेडिटर इस लायबिलिटी तो बेटा एक ऐसी बिजनस जिससे asset भी बढ़ रही है और liability भी बढ़ रही है तो क्या बेटा मैंने B part का भी example दे दिया मेरे प्यारे बच्चों दे दिया आपके skills कौन से चेक हो रहे है analytical skills मेरे प्यारे बच्चों सारी बात accounting equations है कोई नई बात नहीं कर रहे हैं आपके बस skills को चेक कर रहा है मेरे प्यारे बच्चों बिलकुल determined रहा हो आप ये question खुद दर सकते हो मेरी ज़रत नहीं है आपको ये question करने की आप खुद सोच रहे हो मेरा नहीं देख रहे हो आप चलो जी बेटा third part increase in asset, increase in honors capital asset भी बढ़ रही है और honor की capital भी बढ़ रही है honor मतलब proprietor की capital भी बढ़ रही है बेटा सबसे पहली transaction क्या होती है बेटा started a business with cash started a business with cash बेटा अगर business start हो रहा है cash के साथ तो क्या होगा बेटा बाबू cash आएगा business में आएगा cash बढ़ेगा बेटा बिल्कुल बढ़ जाएगा business का क्या बेटा capital आएगी business में क्या capital बढ़ जाएगी बेटा बिल्कुल तो इसने भी तो यही पुछा कि एक ऐसे business transaction जिससे asset में increase दो और honor की capital में increase दो तो बेटा यह तो हमारी बिल्कुल पहली transaction होती है बेटा business की जैसे ही business start करने के लिए आप cash लाओगे या stock लाओगे या building लाओगे या furniture लाओगे कुछ भी लेओ बेटा एक asset जरूर बढ़ेगी बेटा और साथ ही साथ honor की capital भी बढ़ जाएगी बच्चो ठीक है मेरे प्यारे बच्चो fourth का example दो आप मैं कहा रहा हूँ आप मुझे post करके खुद example दोगे decrease in asset decrease in liability बेटा एक ऐसा example जिससे क्या हो liability भी गिर जाए और asset भी गिर जाए मेरे प्यारे बच्चो सोचना आपका काम है सोचो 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 payment to creditors payment to creditors अगर मैं creditor को pay करूँ होगा क्या सोचो बेटा जैसे ही मैं pay करूँगा क्या cash कम हो जाएगा बिल्कुल कम हो जाएगा क्या बेटा asset गिर गई बेटा asset तो decrease हो गई what about liability बेटा जब आप creditor को payment करोगे तो creditor भी तो कुछ से गायब हो जाएंगे बिल्कुल कम हो जाएंगे क्या बेटा liability भी गिर गई बिल्कुल गिर गई तो मेरे प्यारे बच्चो ये है example asset भी गिर जाए और liability भी गिर जाए छी कह जी last business transaction लो जी last transaction क्या बोलती है decrease in asset decrease in honors capital मेरे प्यारे बच्चे शायद सोचपाइंग होंगे बेटा drawings कहता है एक ऐसा example जसमें बेटा asset भी गिर जाए और owner की capital भी गिर जाए drawing reduces the capital बेटा जैसे ही आप business से drawing करते हो cash balance कम हो जाता है क्या asset गिर गई बिल्कुल गिर गई बेटा क्या capital भी गिरेगी इससे बिल्कुल गिरेगी बेटा drawing हमेशा reduce करता है capital को तो capital भी reduce हो जाएगी प्यारे बच्चो तो क्या हमारा illustration number 14 या बिल्कुल finish हो गया बेटा बिल्कुल finish कर लिया हमने illustration number 14 बच्चे कह रहे हैं homework दे दो आज का मेरे प्यारे बच्चो homework करना चाहोगे आप कर लो question number 13 और question number 14 ये मैं आपको homework में दे रहा हूँ प्यारे बच्चो अभी मैं एक नया concept शुरू करने वाला हूँ तो एक नया concept की चर्चा करने जा रहा हूँ मैं आपको वज़ा बता देता हूँ बेटा देखो accounting equation में हमने two types के question कर लिए एक वो जिसमें हम पूरी accounting equation को prepare करते देख format के through serial number, transaction assets is equal to capital plus liability की बात करते थे एक बेटा first type के question वो थे type number 2 का हमने discussion कर लिया type number 2 आपने अभी करे formula based question जिसमें formula हम वो ही लगाते थे total assets is equal to capital plus outside liability अब बेटा third type के question start हो जाते हैं आपकी book में लेकिन अभी आपको कुछ नहीं देखना मेरे प्यारे बच्चों पहले आपको कुछ basic समझना है, कुछ इसका base बनाना है मुझे को एक नए concept की जपचा करनी है फिर मैं in question पे धीरे धीरे आपको shift करूँगा लेकिन यहां से समझ लेना बेटा reality में account start होगी असल माइने में बेटा आपकी यहां से account start होगी यहां से बेटा बिलकुल नई चीजों की तरफ आप move on कर रहे हो बेटा अगले 3-4 दिन बड़े critical हैं बेटा यह 3-4 दिन अगर आप निभा लेते हो तो बेटा मैं नहीं समझता पूरी accounts में आपको कभी कोई दिक्कत आने वाली है तो बेटा 3-4 दिन आपका focus अब से भी ज़्यादा होना चाहिए जितना focus जितना dedication आपने अभी तक show किया डबल कर दोसका लो प्यारे बच्चो बहुत अराम से चलेंगे क्योंकि नहीं बात है मैं काफी slow जाओंगा बेटा मैं नहीं जाता किसी को कोई problem आए तो बेटा मैं बहुत slow चलूँगा लो प्यारे बच्चो लो बेटा आप मेरे साथ साथ notes बना कर चलेंगे ताकि आपको बाद में कभी problem ना हो लो प्यारे बच्चो मैं एक नए concept की चर्चा स्टार्ट कर रहा हूँ मुझे theoretical term आपको परड़ानी है जिसका नाम है account account मेरे प्यारे बच्चो मैंने accounts की बात नहीं करी मैं आपको कोई accountancy की बात नहीं कर रहा हूँ मैं आपके किसे subject की बात नहीं कर रहा हूँ बेटा मैं बात कर रहा हूँ account there is lot of difference between accounts and account बेटा मैं account की चर्चा करने जा रहा हूँ आपने पहले कभी नहीं करी accounts तो आपका subject है बेटा इसको आप प्यार से बेटा accounts बोलते हो वैसे accountancy बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों मैं बात कर रिसकी करने जा रहा हूँ सिर्फ account की तो समझना बेटा account क्या होता है लो लो प्यारे बच्चों मैंने account की एक fancy सी definition लिख दी मैंने क्या बताया मैंने इसमें लिखा it is a summarized record of transaction at one place relating to a particular head fancy definition लिख दी मेरे प्यारे बच्चे करें इसके उपर analysis तो कर दो जैसे आप हर बार करते हो बेटा analysis करूँगा कुछ बातों को समझना account से मेरा मतलब क्या होता है बेटा जब भी मैं अपने पूरी साल की transaction की summary बनाता हूं एक जगा पर record करता हूं एक जैसी चीज़ों को तो ऐसी चीज़ों को मैं account बोलता हूं मैं क्या बोल रहा हूं मेरे प्यारे बच्चो account क्या है summarized record जब मैं बेटा अपनी एक जैसी transaction की एक particular head की transaction की मैंने पूरे सालवर transaction करी बेटा आज एक अपरेला मैंने purchase कर दिया मैंने समान sale कर दिया ठीक है जी आज दो तारीक है बेटा मैंने salary पे कर दी थोड़ा सा समान करीद लिया आज तीन तारीक है बेटा मैंने थोड़ा सा बेटा समान बेच दिया मैंने cottage पे कर दी आज चार तारीक है बेटा मैंने समान खरी लिया बेटा मैंने स्टेशनरी खरीद लिया बेटा आज पांस तारीक है मैंने समान भेचा भी है खरीदा भी है तो बेटा मैंने पूरे साल बर पता नहीं कितनी बिजनस ट्रांजेक्शन किया What do you mean by the account जब मैं समरी बनाने की कोशिश करता हूँ मैंने पूरे साल बर जितनी ट्रांजेक्शन की है बेटा जो एक जैसी ट्रांजेक्शन है जब भी मैं एक जैसी ट्रांजेक्शन की समरी बनाने की कोशिश करूँगा मैं उनको account बोलने के लिए मैं एक बात बोलता हूँ ब तो बेटा जब भी मैं purchase account बनाऊंगा इससे मेरा मतलब क्या होगा बेटा मैं पूरे साल भर की गई purchase जैसी transaction को एक जगा पर लिख रहा हूँ बेटा मैं sale account बनाऊंगा तो इससे मेरा मतलब क्या है बेटा पूरे साल भर मैंने जितनी भी sales की है मैं जितनी भी sales मैं उसकी summary बना रहा हूँ मैं एक जगा पर सारी sales को लिख रहा हूँ बेटा account का मतलब ही क्या होता है एक जैसी transaction को एक जगा पर लिखना बेटा एक particular head की transaction को मेरे लिए particular head याँ पर purchase है मैं इसकी summary बना रहा हूँ, मैंने पूरे साल में जितनी purchases करी मैं सब एक जगा पर लिखने वाला हूँ, मैंने पूरे साल में जितनी sales करी मैं एक जगे पर लिखने वाला हूँ, account word यही denote करता है, ठीक है जी, मेरे प्यारे बच्चे कहरें समझ आ गई यह बात तो चलो account क्या हो बनाते हो ना मेरे प्यारे प्यारे बच्चे, इसमें आप दो side होती हैं, बस दो side, अच्छा, तो सिर्फ दो side होती हैं बेटा, बिलकुल, एक side को हम बोलते हैं left end side, बेटा देखो, यह रहा account, account की दो side हैं बेटा, यह है left side, अच्छा, और बेटा, यह side, यह side है, right side, हम प्यार से बोलेंगे debit side, अच्छा, इसको debit side बोलने वाले हैं, हाँ बाब, और right hand side को बेटा, हम बोलने वाले हैं, प्यार से credit side, बेटा, left hand side को किसी भी account में दो side होती हैं, बेटा, एक होती है left hand side, और दूसरी होती है, right hand side, बेटा, left side को आप क्या बोलते हो, debit side, और बेट बेटा, राइट साइट को आप क्या बोलते हो, credit side, इसी लिए जब भी लोग account बनाते हैं, प्यार से left hand side के उपर लिख देते हैं, dr. बेटा, ये doctor नहीं है, debit का shortcut है, प्यार से बेटा, dr. अच्छा, और बेटा, जब भी हम कोई भी account बनाते हैं, उसके credit side, उसके right hand side उपर प्या side होंगी, एक side है left hand side और एक side है right hand side, बेटा, left hand side को बोलने वाले हैं, debit और right hand side को बोलने वाले हैं, credit, इसी वज़ा से जब भी account बनाया जाता है, left hand side के उपर प्यार से हम लिख देते हैं, debit और right hand side के उपर लिख देते हैं, credit, बच्चे कहरें, format तो बना, इसका कैसा होता है, बेटा देखो, कोई भी account बनाना, उसका format बिलकुल एक जैसा है, मैं बताखता हूँ आपको, क्या है बेटा, लो बेटा, left hand side में भी 4 column और right hand side में भी 4 column, मेरे प्यारे बच्चों सुनना शुरू करना, यह first step है आपका accounts का, लो जी, left hand side में भी 4 column और right hand side में भी 4 column, पहले column का न होता है बेटा, JF, JF मतलब journal folio, बेटा मैं लिक देता हूँ, अभी आपके लिए बिलकुल नया word है, वैसे इसका इस्तमाल मुझे पूरे साल नहीं करना, बस full form पता होनी चीए, JF मतलब बेटा, journal folio, ठीक है जी, और बेटा, sales account का एक और column, बेटा, amount, लो प्यारे बच्चों, चार column on the left side, और ये left side कौन सी side होती है, debit, प्यार से उपर लिख दो, debit, और बेटा, sales account का right hand side का column, बेटा, कोई भी account हो, left side हमेशा debit side, right side हमेशा credit side, बेटा, left side में 4 column है, तो right में भी 4 है, लो बनाओ 4 column, date, particular scale column थोड़ा बड़ा, JF का बिलकुल छोटा सा, लो जी, date, बेटा, इ फिर particulars का column, छीक है जी, फिर बेटा, JF का column, journal folio, and then बेटा, amounts, लो प्यारे बचो, क्या मैंने format सीख लिया, बेटा, कोई भी account बनाना हो, ये 8 column बनते हैं, कोई भी account बनाना हो, ये 8 column बनते हैं, किसी भी account में, बेटा, left hand side would be the debit side, and right side would be the credit side, बेटा, left के उपर लिख दो, DR, श बेटा, मैंने किसी भी account का format आपको बताने की कोशिस करी, बेटा, किसी भी account में, बेटा, एक left hand side है, एक right hand side है, left hand side में, चार column, date का, particulars का, JF का, amount का, right में भी चार column, date, particulars, JF, and amounts, तो ये था, बेटा, मेरा अभी थोड़ी सी चर्चा, मैंने बेटा, जितना कराना है, अभी त बाकी बाते मैं बेटा next class में करने वाला हूँ, आप बेटा इतना revise करके आना next class में, और homebook करके आना बेटा, question number 13 and question number 14, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं बच्चो, बाई-बाई